संसद का विशेष सत्र चल रहा है और इस विशेष सत्र में ही संसद के पुराने भवन से संसद के नए भवन में जाना हो रहा है, तो इसको लेकर हम सांसदों से उनकी राय जान रहे हैं। मेरे साथ पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग से सांसद राजू बिष्टा जी हैं, इनसे जानते हैं। सर, आप जब चुन के आए यहाँ, चार साल आपको पुराने भवन में हुए हैं, अब आप नए वाले भवन में जाएंगे, किस तरह का आपका अनुभव है?
शायद आ, मैं ऐसा मानता हूँ, मैं बाकी सबसे ज़्यादा भाग्यशाली हूँ। पहली बार सदन में आया और एक ही कार्यकाल के अंदर में पुराना जो संसद भवन, जिसकी इतनी गरिमा है, जिसकी इतनी उपलब्धियां हैं, और भारत को आज़ाद होते हुए भी देखा और भारत को आज मोदी जी के नेतृत्व में समृद्ध होते हुए भी देख रहा है। और अब जो है हम नए सदन में जा रहे हैं नई उम्मीद के साथ और नए लोगों के अपेक्षाएं की पूर्ति करने के लिए जा रहे हैं। और मुझे लगता है एक ही कार्यकाल में ये जो ब्रिज बनने का काम आ, मौका मिला, मुझे लगता है हम जैसे जो पहली बार सदन में चुन के आए उनके लिए बहुत बड़ी उम्मीद है ये। और मैं ऐसा मानता हूँ कि जिस तेज़ गति के साथ आज देश आगे बढ़ रहा है मोदी जी के नेतृत्व में, नए पार्लियामेंट भवन से 140 करोड़ जनता की अपेक्षाएं ज़्यादा होगी और डिजिटल होगी और फास्ट उम्मीद होगी, और मुझे लगता है नया भवन उन सब अपेक्षाओं को पूरा करने के लिए सक्षम है।
धन्यवाद सर। तो हमारे साथ दार्जिलिंग के सांसद राजू बिष्टा जी थे। उन्होंने बताया कि चूंकि नया भवन तकनीकी तौर पर पूरी तरह से तैयार है, ऐसे में सांसदों को वहां काम करने में आसानी होगी।